नमस्कार students, I am Varsha Gupta. इससे पहले वाले वीडियो में हम चैप्टर थ्री के अंदर, सॉरी चैप्टर नंबर टू के अंदर हम पढ़ रहे थे कलेक्शन ऑफ data, जिसमें हमने ये देखा था कि हमारा जो क्वेश्चन है वो किस तरह का होना चाहिए और उसमें किस तरह के क्वेश्चंस को इंक्लूड करना चाहिए और किस तरह के क्वेश्चंस को उसमें नहीं नोट डाउन किया जाना चाहिए। अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक है sources of data. There are two sources of data. दो तरह के सोर्सेज होते हैं। फर्स्ट होता है प्राइमरी data और सेकंड होता है सेकेंडरी data. तो प्राइमरी data हम जानते ही हैं कि जो कि ओरिजिन, जिनका सोर्स ऑफ ओरिजिन होता है और सबसे पहली बार कलेक्ट किए जाते हैं, और सेकेंडरी data होते हैं जो कि पहले से किसी एजेंसी ने या किसी इंस्टीट्यूशन ने कलेक्ट कर रखा है और उनको हम जब यूज़ में लेते हैं तो वो हमारे सेकेंडरी डेटाज होते हैं, वो सेकेंडरी सोर्स ऑफ data कहलाते हैं ना। तो टाइप्स ऑफ डेटाज के भी दो तरह के होते हैं, एक प्राइमरी data और एक सेकेंडरी data. जो प्राइमरी डेटाज होते हैं वो इन्वेस्टिगेटर खुद अपने पर्पस के लिए फर्स्ट टाइम इनको कलेक्ट करता है, और जो सेकेंडरी डेटाज होते हैं वो पहले से ही कलेक्ट किए जा चुके होते हैं, है ना। अब है principal differences between primary and secondary data. इन दोनों के अंदर क्या डिफरेंसेस है दोनों में। तो फर्स्ट पॉइंट है primary data are original and secondary data are already in existence and therefore are not original. Primary data कैसे होते हैं? ओरिजिनल होते हैं, जबकि सेकेंडरी data क्या होते हैं, क्योंकि पहले से ही ये कलेक्ट किए हुए होते हैं इसलिए there are not original. And the second point, primary data do not need any adjustment. इनको एडजस्टमेंट करना ही नहीं पड़ता क्योंकि ये तो हमारे अनुसार ही हमने इनको कलेक्ट किया है, जबकि secondary data need to be adjustment to the to suit the objective of study in hand. जबकि जो सेकेंडरी डेटाज होते हैं जो कि पहले से ही क्योंकि कलेक्ट होते हैं ना, तो इनको क्या करना पड़ता है, हमको अपने ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग इनको सेट करना पड़ता है। That means there are need of adjustment, है ना। And third point, primary data are expensive and secondary data are less expensive. अब चूँकि प्राइमरी data कलेक्ट जो किए जाते हैं ना वो एक्सपेंसिव होते हैं और जो सेकेंडरी data होते हैं वो थोड़े कम एक्सपेंसिव होते हैं। तो अभी आप ये सोच रहे होंगे ये प्राइमरी data और सेकेंडरी data क्या होते हैं, तो इसको हम थोड़ा सा अब देखते हैं कि statistical method of data collection की इनका क्या क्या तरीका है कि इनको कैसे कलेक्ट किया जाता है। तो फर्स्ट हम ले रहे हैं डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन। आप शॉर्ट फॉर्म में भी इसको लर्न कर सकते हैं, डीपीआई, डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन की शॉर्ट फॉर्म आप याद रख लें, लेकिन एग्जाम में पूरा लिख करके आए। It is the method by which data are personally collected by the investigator from the information. अपनी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए जब कोई इन्वेस्टिगेटर पर्सनली जा करके, खुद जा करके और data कलेक्ट करता है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है, तो इस तरह की जो मेथड है वो कहलाता है डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन। इसमें क्या क्या मेरिट्स हैं इसकी, ओरिजिनलिटी होती है इसके अंदर, क्योंकि जो ये इन्वेस्टिगेटर खुद जाता है फ़ील्ड में और खुद data कलेक्ट करता है तो इसमें किसी तरह की भी कोई बायस आने की पॉसिबिलिटी नहीं होती। रिलायबिलिटी होती है क्योंकि इसने जो भी जो इन्फॉर्मेटर है उससे पूछ करके data नोट करे हैं, इसलिए रिलायबिलिटी इसमें ज़्यादा होती है यूनिफॉर्मिटी होती है इसमें, क्योंकि जो इन्वेस्टिगेटर है वो एक जने से जिस तरह के क्वेश्चन पूछ रहा है उसी तरह के क्वेश्चंस वो बाकी से भी पूछेगा, तो उसमें क्या होगा, यूनिफॉर्मिटी होगी। इसमें अलग अलग उसमें डिफरेंसेस नहीं आएँगे। एक्यूरेसी होती है, बिल्कुल परफेक्ट होते हैं ना ये data, तो इसमें एक्यूरेसी ज़्यादा पाई जाती है। रिलेटेड इंफॉर्मेशन, जो भी हमारा टॉपिक है उसी के अकॉर्डिंग हमने सर्वे किया है, इसलिए हमारी जो क्वेश्चंस है वो इंफॉर्मेशन के अलावा नहीं होते हैं, रिलेटेड ही होते हैं। जो हमारी जो हमारा मेन जिस पॉइंट पर हम सर्वे कर रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग उसी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है। इलास्टिक होते हैं ये। इलास्टिक मतलब क्या है, यहाँ पे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस तो इंफॉर्मेटर द्वारा, तो वो क्वेश्चंस कैसे होते हैं, इलास्टिक होते हैं। ये अपनी इच्छा के अनुसार उनको बढ़ा भी सकता है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस इनको बढ़ाया भी जा सकता है, और अगर इसको लगता है कि कोई क्वेश्चन उसके लिए अनुकूल नहीं है तो उसको हटा भी सकता है। ओके, एंड नेक्स्ट पॉइंट है डिमेरिट्स। इसमें क्या क्या डिमेरिट्स पाई जाती हैं, तो फर्स्ट पॉइंट है difficult to cover wide area. एक बड़े एरिया के अंदर इसको कवर करना मुश्किल होता है। केवल जो इस तरह के रिसर्च है, इस तरह के इन्वेस्टिगेशन है, वो शॉर्ट एरिया में, कम छोटे एरिया में ही की जाती है। नंबर टू कॉस्टली, ये कॉस्टली पड़ते हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत लेबर यूज़ होती है, मैन पावर ज़्यादा यूज़ होती है इसके अंदर, और टाइम बियरिंग भी होता है, है ना, और मनी बेयरिंग भी होता है। मनी, टाइम एंड लेबर दोनों ही इसके अंदर, तीनों ही चीज़ें इसमें ज़्यादा लगती हैं, इसलिए ये कॉस्टली होता है। एंड थर्ड है पर्सनल बायस। इसमें पर्सनल बायस भी आ सकती है कि अगर मान लीजिए कि इसको जो इन्वेस्टिगेटर है उसको कोई चीज़ अपनी नज़रिए से पसंद नहीं आई तो वहाँ पर वो अपने नज़रिए से डिसीजन ले सकता है। और नेक्स्ट है लिमिटेड कवरेज, कि इसके अंदर लिमिटेड एरिया को ही कवर किया जा सकता है। अगर हमें बड़े एरिया को कवर करना हो तो इस मेथड के द्वारा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना पॉसिबल नहीं होता है। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में इतना ही। Thank you and have a nice day.